24 लोगों की मौत हो गई और 100 से ज़्यादा लोग घायल हो गए। किसी ने किसी का युद्ध टैंक तबाह किया तो, तो किसी ने किसी का एयर डिफेंस सिस्टम तबाह किया। अगर ऐसी खबर आपको रोज आने लगे तो आप क्या सोचेंगे? ये एक साफ साफ युद्ध के संकेत हैं और आप ये समझ जाएँगे कि युद्ध कहीं ना कहीं हो रहा है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Armenia और Azerbaijan के बीच में हो रही लड़ाई के बारे में। Armenia और Azerbaijan के बीच विवादित अलगाववादी क्षेत्र नागोर्नो काराबाख को लेकर शुरू हुई लड़ाई तेज हो गई है। दोनों ही देशों के बीच छिड़ी इस जंग में अब तक 24 लोगों की मौत हो गई है और सैकड़ों लोग घायल हो गए हैं। इसी बीच Turkey के राष्ट्रपति रेसप तैयब एर्दोगान ने Armenia को धमकी दी है और Azerbaijan के खुल के समर्थन का ऐलान किया है। एर्दोगान ने विश्व समुदाय का आह्वान किया है कि इस कि वह इस क्रूरता के खिलाफ लड़ाई में उनका साथ आए। उधर Armenia के परंपरागत सहयोगी रूस ने तत्काल सीज फायर का ऐलान करने और हालात को स्थिर करने के लिए बातचीत का आह्वान किया है। इसी बीच Armenia के रक्षा मंत्रालय ने कहा कि अब तक 17 सैनिकों और दो आम नागरिक मरे हैं और 100 से अधिक लोग घायल हुए हैं। Azerbaijan के चार हेलीकॉप्टर को मार गिराया Armenia ने। Azerbaijan के राष्ट्रपति इल्हाम अलीयेव ने इस बीच कहा कि उनकी तरफ़ से भी सैन्य नुकसान हुआ है और हालाँकि उन्होंने इस बारे में कोई विस्तृत जानकारी नहीं दी, लेकिन विशेषज्ञों का मानना है कि Azerbaijan का भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। Armenia ने यह दावा भी किया है कि Azerbaijan के चार हेलीकॉप्टरों को मार गिराया है और तैंतीस टैंकों तथा लड़ाकू वाहनों को भी निशाना बनाया गया। Azerbaijan ने पूर्व में किए गए उस दावे को खारिज किया है जिसमें उसके दो हेलीकॉप्टर को मार गिराया गया था। जिस इलाके में लड़ाई शुरू हुई है वह Azerbaijan के तहत आता है, लेकिन यहाँ पर उन्नीस सौ चौरानवे में ही Armenia द्वारा समर्थित बलों का कब्जा है। लड़ाई शुरू होने के वजह का पता नहीं चल सका, लेकिन इससे पहले जुलाई में झड़पें हुई जिनमें दोनों तरफ़ के मिलाकर कुल सोलह लोगों की मौत हुई थी। Azerbaijan ने कुछ क्षेत्रों में मार्शल लॉ लगाया है तथा कुछ प्रमुख शहरों में कर्फ्यू के भी आदेश दिए हैं। Azerbaijan ने दावा किया है कि उसने काराबाख में रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण एक पहाड़ पर कब्जा कर लिया है। बता दें कि अर्मेनियाई ईसाई बहुल इलाका है और Azerbaijan मुख्यतः मुस्लिम आबादी वाला देश है। Azerbaijan में Turkey मूल के बहुत से लोग रहते हैं। विश्लेषकों को डर सता रहा है कि यह जंग नियंत्रण से बाहर निकल सकती है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा चैनल का कोई भी खबर अच्छा लगता हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले और आपको अगर कमेंट सेक्शन में कोई सुझाव देना है तो जरूर जाके कमेंट सेक्शन में सुझाव दें और घंटी के आइकन को दबाना नहीं भूले ताकि समय पर आपको अपडेट देते रहें।